तो दोस्तों, सर्दियों में ना भुनी हुई शकरकंदी और भुने हुए आलू खाने का सभी का बहुत ज़्यादा मन करता है। लेकिन फिर वही प्रॉब्लम आती है कि शकरकंदी और आलू को हम कैसे भूनें, क्योंकि देखिए शहरों में तो चूल्हे वगैरह, हारी वगैरह हमारे पास अवेलेबल नहीं रहती हैं। तो आज एक बहुत आसान तरीका बताऊँगी मैं आपको आलू और शकरकंदी भूनने का। एक बूंद भी पानी डाले बिना आप अपने घर पर आसानी से इनको भून के तैयार कर सकते हैं। देखिए कितने बढ़िया दिख रहे हैं ना आलू भुने हुए, और इससे कई सारी रेसिपीज़ बनाई जा सकती हैं या फिर ऐसे ही आप गर्मा गर्म इंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर आलू और शकरकंदी दोनों को अच्छे से धो लिया है और अब इसको कुकर में लगा दिया। साथ ही मैंने आधी चम्मच ये घी डाला है, जो वाइट वाइट आपको दिख रहा है ना, ये आधी चम्मच मैंने यहाँ घी डाला है। आप इसकी जगह कुकिंग ऑयल भी ले सकते हैं एक चम्मच के जितना, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं लेना। और अब कुकर का ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाने से पहले आपको रबड़ ज़रूर निकाल देना है, जो कुकर के ढक्कन पर रबड़ होता है ना, उसको आपको निकाल लेना है।
क्योंकि हमें इसमें सीटी नहीं लगवानी है।
और एक बार जब आपका कुकर गर्म हो जाए ना, तीन चार मिनट में गर्म हो जाता है, उसके बाद आपको गैस की फ्लेम को लो पे कर देना है बिल्कुल, और 20-25 मिनट के लिए इसको छोड़ देना है। बीच-बीच में आप एक दो बार कुकर को इस तरह से हिला दें और 20 मिनट के बाद आप खोल के चेक कर सकते हैं। तो देखिए मुझे यहाँ पे 20 मिनट हो गई हैं और मैं चेक कर पा रही हूँ तो बिल्कुल जो आलू है ना एकदम भुन गया है, अंदर तक बिल्कुल पक चुका है और शकरकंदी भी लगभग हमारी भुन गई है। अब इसको हम निकाल लेंगे। गर्मा गर्म भुने हुए आलू और शकरकंदी दोनों ही खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं। ये देखिए इसके ऊपर आप देख रहे हैं ब्राउन ब्राउन कितनी रेड रेड सी परत आ गई है भुने हुए की। सिर्फ आधी चम्मच घी और हमने अपने घर पे ही मज़ेदार सी भुनी हुई शकरकंदी और आलू दोनों ही बना लिए हैं। इनको आप ऐसे ही चाट मसाला या फिर नमक लगा के खा सकते हैं। इसका आप चोखा बना लें या रायता, पराठा वगैरह कुछ भी जो आपको पसंद है आप बना सकते हैं। भुने हुए आलू खाने में वैसे भी बहुत मज़ेदार लगते हैं, चटनी भी इसकी बहुत अच्छी बनती है। ये देखिए कितना बढ़िया आलू पका है। मैंने छोटे वाला आलू लिया है, इसकी जगह बड़ा वाला भी ले सकते हैं। बस जो मैंने तरीका बताया ना आपको, उसी तरीके से आपको भूनना है। मुझे टोटल इनको भूनने में 20-22 मिनट का समय लगा है। आपको हो सकता है 25 मिनट लग जाए या और एक दो मिनट ऊपर नीचे लग सकती हैं, लेकिन आपके बहुत बढ़िया से आलू भुन के तैयार हो जाएँगे। बहुत बढ़िया वाली शकरकंदी भी तैयार हो जाएँगी। तो आलू को मैंने 2-3 मिनट पहले निकाल लिया था और कुकर का ढक्कन दोबारा से बंद कर दिया था। और यहाँ पे देखिए शकरकंदी भी कितनी मज़ेदार भुनी हुई है। अभी मैं आपको एक काट के दिखाऊंगी, आप देखना।
ये देखिए, एक बूंद भी हमने पानी नहीं डाला और कितनी बढ़िया वाली हमारी शकरकंदी भुन के तैयार हो गई हैं। मैंने डायरेक्ट इनको देखिए कुकर में ऐसे ही डाल दिया था। आप फॉइल पेपर में लपेट के भी ले सकते हैं, लेकिन बहुत से लोग बोलते हैं ना कि फॉइल पेपर हार्मफुल होता है, तो आप ऐसे भी जैसे मैंने भुना है ऐसे ही दोनों चीज़ों को डाल के भून सकते हैं। और कितनी मोटी मोटी थी देखिए हमारी शकरकंदी, और ये भी कितनी बढ़िया भुन गई हैं। और चूल्हे वगैरह में भूनने में ना कई बार शकरकंदी जल भी जाती है, लेकिन यहाँ पे जलने का कोई चांस नहीं है। पूरी की पूरी शकरकंदी आपकी बढ़िया निकलेगी। कुकर भी एकदम परफेक्ट है, हमारा कहीं से जला वाला नहीं है। और मैं आपको छील के दिखाऊंगी ना, देखिए कितनी आसानी से इसका छिलका निकल रहा है। ये देखिए, ज़रा सी भी शकरकंदी इस तरह से ख़राब नहीं होती, ज़रा सा भी आलू इस तरह से ख़राब नहीं होता। वाह, कितनी बढ़िया और इतनी बढ़िया महक आ रही है ना यहाँ पे भुने हुई शकरकंदी और आलू की। साथ में जो थोड़ा सा घी डाल दिया था ना, उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ रहा है। तो देखा दोस्तों आप सबने कितनी आसानी से हमने अपने घर पे ही शकरकंदी भून ली है, आलू भी भून लिए हैं। अब आप इससे चाहें तो ऐसे ही नमक वगैरह डाल के खा लें या फिर शकरकंदी की चाट बना सकते हैं, जैसे कि रेहड़ी पे मिलती है ना, बिल्कुल उसी तरह से। तो एक बार मैं सारी छील लेती हूँ, फिर मैं इसकी मज़ेदार सी चटपटी सी चाट बनाऊँगी। हर साल मैं इसी तरह से शकरकंदी भूनती हूँ और बहुत आसानी से ये भून जाती हैं। और सबसे बड़ी बात फ्रेंड, इनका स्वाद बहुत लाजवाब आता है। बिल्कुल जैसी चूल्हे वगैरह पे भुनती है ना, उसी तरह का भुनी हुई शकरकंदी का तो अपना अलग ही स्वाद है। बहुत से लोग इनको उबाल के भी खाते हैं, लेकिन भुनी हुई शकरकंदी तो नेक्स्ट लेवल स्वादिष्ट होती हैं। बहुत बढ़िया शकरकंदी भुन गई। अब इसको देखिए मैंने इस तरह पीसीज में काट लिया है, क्योंकि इसकी हम चाट बनाने वाले हैं। तो छोटे-छोटे इसके टुकड़े कर लेंगे। और चाट बनाना तो बहुत ही आसान है, बस आपको इसको एक बड़े से बाउल में निकाल लेना है। गरम गरम घर की शकरकंदी की चाट अगर खाने पे मिल जाए तो सर्दियों में तो फिर मज़ा ही आ जाता है दोस्तों। आप भी अपने घर पे इन शकरकंदी को भून सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से, बिल्कुल मेहनत नहीं लगती है और रिज़ल्ट तो आप अपनी आंखों से देख ही सकते हैं। अब इस पे डालेंगे हम चाट मसाला, थोड़ा सा डालेंगे नमक और ऊपर से आधे नींबू का रस डाल देंगे। वैसे एक बार इसको टोस्ट करके अच्छे से कर देंगे मिक्स और हमारी शकरकंदी की चाट घर पे ही बनके तैयार हो गई है।
नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। बहुत से लोग चाट मसाला वगैरह ज़्यादा डालना पसंद करते हैं, तो देखिए इस चाट को आप अपने हिसाब से चटनी वगैरह जैसे आपको पसंद है वैसे डाल के बना सकते हैं। मैं बिल्कुल सिंपल ही रखती हूँ, क्योंकि मुझे ऐसे ही शकरकंदी का जो असली टेस्ट है ना वो ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप सबके लिए यूजफुल रही होगी। अगर ज़रा सा भी आपको इस वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।